Hello friends, मेरा नाम है Kuldeep Soni और आप देख रहे हैं Scientophilic By Kuldeep Soni. Friends, आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Biochemistry of Enzymes. इससे पहले वाले चैप्टर में हमने लगभग बाईस वीडियोस, बाईस वीडियोस अपलोड करी हैं जिसमें हम लोगों ने बहुत अच्छे से Biochemistry ऑफ प्रोटीन को पढ़ा था। तो अब हम लोग टॉपिक को शुरू करेंगे। टॉपिक की शुरुआत से। क्या है शुरुआत? शुरुआत ये होगी कि इसका नाम ही एक शुरुआत है कि Enzymes क्या होते हैं। Enzymes एक तरह के बायोकैटलिस्ट होते हैं। बायोकैटलिस्ट का मतलब क्या होता है? बायो मतलब होता है बायो, बायो मतलब लिविंग और कैटलिस्ट मतलब कैटलिस्ट। ऐसे कुछ केमिकल्स जो बायोलॉजिकल रिएक्शंस को कैटलाइज कर देती हों तो उसको बोलते हैं बायोकैटलिस्ट। ठीक है, कैटलिस्ट को आप इस तरह से समझ सकते हो जैसे कि शटर, जो शॉप्स में, दुकानों में शटर लगते हैं, शटर को ऐसे नॉर्मली आप खींच रहे हो, बहुत सारी एनर्जी देनी पड़ेगी। लेकिन अगर उसी शटर में साइड में ग्रीस लगा दिया जाए, कुछ ल्यूब्रिकेंट लगा दिया जाए, तो वो शटर ईजिली बोल सकते हो उसके अंदर बहुत ज़्यादा फ्रैक्शनल फोर्स जनरेट होगा और ईजिली शट डाउन हो जाएगा शटर। ठीक है, क्या होगा, एनर्जी कम लगेगी। ऐसा ही कुछ काम करते हैं बायोकैटलिस्ट। बायोकैटलिस्ट मतलब Enzymes. वो भी हमारी बॉडी के अंदर जो एनर्जी का यूज़ हो रहा है, जो एनर्जी लग रही है किसी भी पर्टिकुलर बायोकेमिकल रिएक्शन को परफॉर्म करने में, उस एनर्जी की डिमांड को कम कर देते हैं और रिएक्शन की रेट को बढ़ा देते हैं। तो ये एक सिंपल सा वर्क है और एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। आप इस तरह से भी समझ सकते हो कि न्यूक्लिक एसिड के बाद में जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोमोलिक्यूल है लिविंग कंडीशन को शो करने के लिए, वो Enzyme है। ठीक है, तो पहला पॉइंट हम लोग को समझ में आ गया, बायोकैटलिस्ट क्या होते हैं, रिएक्शन की रेट को एसिलरेट कर देते हैं। बहुत ज़्यादा फैक्चुअल बातें नहीं करेंगे कि Enzyme की कहाँ पे खोज हुई, किसने खोज करी, पहला Enzyme कौन सा क्रिस्टलाइज था, वो सब फैक्ट्स हैं, वो कभी भी पढ़ोगे कहीं भी पढ़ोगे समझ आ जाएगा। कॉन्सेप्ट्स को हम लोग डील करेंगे यहाँ पे। हाईली स्पेसिफिक होते हैं, अंडरलाइन वर्ड है, स्पेसिफिक का मतलब समझेंगे आप लोग खुद से भी सोचिए स्पेसिफिक क्या मतलब है और क्यों होता है वो भी देखेंगे। प्रोटीनस होते हैं, कुछ आर एन एज या राइबोजाइम को छोड़ करके ज़्यादातर सारे के सारे Enzyme प्रोटीनस होते हैं। इवन स्टैंडर्ड बुक में कहीं कहीं पे Enzyme की जगह प्रोटीन भी लिख देते हैं।
ठीक है, तो चलिए देखते हैं। हाईली स्पेसिफिक होते हैं। हाईली स्पेसिफिक का मतलब क्या होता है, इस तरह से समझ लेते हैं। एक्चुअली में मैंने पहले ही बता दिया आपको कि प्रोटीनस होते हैं। प्रोटीनस होते होंगे तो ये क्या होते होंगे, एक पेप्टाइड की चेन होती होगी। क्या होती होगी? पेप्टाइड की चेन होती होगी। और ये पेप्टाइड की चेन पे कुछ स्पेशल टाइप के ग्रुप्स होते हैं। ठीक है, ग्रुप्स होते हैं। अब ग्रुप्स को आप इस तरह से भी और भी कुछ हो सकते हैं, अल्कोहल वगैरह भी हो सकता है, उसको छोड़ देते हैं। पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज लेकर के चल सकते हैं। ठीक है, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज लेकर चल सकते हैं। तो Enzyme की सरफेस पे कुछ स्पेसिफिक साइट्स होती हैं, वहाँ पर इन ये चार्जेस का कंफर्मेशन या कॉन्फ़िगरेशन बोलना चाहिए। कॉन्फ़िगरेशन कुछ स्पेसिफिक मैनर में ही होता है। जैसे मान लेते हैं कि कहीं पर कोई Enzyme की सरफेस है, वहाँ पर स्पेसिफिक साइट जिसको हम लोग बोल सकते हो एक्टिव साइट, ठीक है, वहाँ पर ऐसा कुछ चार्ज है, प्लस माइनस माइनस प्लस। ठीक है, अब चार पांच सबस्ट्रेट आ गए, मान लेते हैं एक सबस्ट्रेट आया, एक सबस्ट्रेट आया minus plus plus minus minus, एक और आया substrate minus plus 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 minus, ऐसे ही बहुत सारे कंफर्मेशन हो सकते हैं। तो अगर देखा जाए मैचिंग कराई जाए इस Enzyme की सरफेस की, तो कहाँ पे होगी, सिर्फ यहाँ पे होगी। इसके अलावा और भी बहुत सारे कंफर्मेशन पॉसिबल है, कॉन्फ़िगरेशन पॉसिबल है, वहाँ पे नहीं होगी। तो ये स्पेसिफिकनेस हुई कि इन चार्जेस को न्यूट्रलाइज जो करेगा वही आकर के स्पेसिफिकली Enzyme से आकर के फिट होगा। ठीक है, और जहाँ पर ऐसे चार्जेस पाए जाते हैं, स्पेसिफिक चार्जेस पाए जाते हैं, उस साइट को बोलते हैं स्पेसिफिक या बोल सकते हो एक्टिव साइट। कैसे जनरेट होती है? इन पॉलीपेप्टाइड चेन्स के स्पेसिफिक मैनर में अरेंजमेंट के कारण। कहीं कहीं पर लिखा मिलता है कि ये पेप्टाइड चेन्स के एंड्स जो होते हैं वो जनरेट करते हैं इन चार्ज को, जो एंड्स होते हैं वो जनरेट करते हैं इन चार्जेस को। क्लियर। चलिए आगे देख लेते हैं प्रोटीन क्या होते हैं। ये करते क्या है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, वीक कोवैलेंट बॉन्ड बना लेते हैं। Enzyme और सबस्ट्रेट आपस में एक वीक कोवैलेंट बॉन्ड बनाते हैं। वीक मतलब ऐसा है जो टूट जाए, और कोवैलेंट का मतलब कि दोनों की म्यूचुअल पार्टनरशिप से बनता है। अगर बोल रहे हैं कि ये इसके लिए स्पेसिफिक है, ये सबस्ट्रेट की बात हो रही है और ये Enzyme की बात हो रही है। मैं बोल रहा हूँ कि Enzyme सबस्ट्रेट के लिए स्पेसिफिक है, तो दूसरे लहजे में अगर आप सोचो तो सबस्ट्रेट Enzyme के लिए भी स्पेसिफिक है। ठीक है, अगर ताला चाबी के लिए स्पेसिफिक है तो चाबी ताले के लिए भी स्पेसिफिक है। क्लियर। तो यहाँ पर भी दोनों एक दूसरे के लिए स्पेसिफिक है, इसलिए यहाँ पर क्या होता है, म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन होता है, जिसके कारण कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। लेकिन ये वीक होता है, इसकी एनर्जी कम होती है नॉर्मल बॉन्ड से, नॉर्मल कोवैलेंट बॉन्ड जो हम लोग पढ़ते हैं उसके कंपैरिजन में, इसलिए इसको वीक कोवैलेंट बॉन्ड बोलते हैं। ये वीक कोवैलेंट बॉन्ड बनने से, इससे इस पर क्वेश्चन आया ना कि कौन सा बॉन्ड बनाता है Enzyme सबस्ट्रेट, कैसा बॉन्ड बनता है, वीक कोवैलेंट बॉन्ड बनता है। ठीक है, वीक इंटरैक्शन भी लिखा मिल सकता है। ये वीक कोवैलेंट बॉन्ड बनने से क्या होता है, कहाँ पे बनता है, एक्टिव साइट पे बनता है। और जब ये बॉन्ड टूटता है तो एनर्जी रिलीज होती है, जब ये बॉन्ड टूटता है तो एनर्जी रिलीज होती है, और यही एनर्जी क्या करती है, Activation Energy को कम कर देती है। वो भी आगे हम लोग धीरे धीरे सीखते जाएंगे। और बन करके Enzyme सबस्ट्रेट मिल करके एक स्टेट ऑक्यूपाई करते हैं, एक स्टेट ऑक्यूपाई करते हैं, उस स्टेट को बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट। ठीक है, क्या बोलते हैं, ट्रांजिशन स्टेट। ट्रांजिशन स्टेट क्या होती है, वो स्टेट होती है जिसके इस तरफ हमको प्रोडक्ट मिलेगा और इस तरफ क्या मिलेगा, मतलब आर एच एस पे हमें प्रोडक्ट और Enzyme का कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगा और एल एच एस पे क्या मिलेगा, सबस्ट्रेट और Enzyme अलग अलग हो जाएंगे। मतलब इससे थोड़ा सा आगे बढ़ने पर, थोड़ा सा ही आगे बढ़ने पर क्या होता है, Enzyme सबस्ट्रेट जो है वो प्रोडक्ट में चेंज हो जाता है। ठीक है, और थोड़ा सा इधर आने पे, लेफ्ट हैंड पे आने पे, मतलब एनर्जी थोड़ा सा कम कर देने पे क्या होता है, सबस्ट्रेट और Enzyme के बीच में वीक कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक हो जाता है। ठीक है, इसको बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट। और ये वो स्टेट होती है जहां पर एनर्जी स्टेट, जहां पर रिएक्शन की एनर्जी मैक्सिमम होती है। तो सब स्टेटमेंट पर क्वेश्चन आ सकते हैं कि रिएक्शन की एनर्जी मैक्सिमम कब होती है, तो कब होती है, जब ट्रांजिशन स्टेट डेवलप होती है। तो पूरा देख लेते हैं। बायोकैटलिस्ट है, हाईली स्पेसिफिक है, क्यों है पूरा बताया मैंने, प्रोटीन के बने होते हैं बता दिया मैंने। ठीक है, ज़्यादातर एक्सेप्ट है, कुछ एक्सेप्शन है जैसे कि आर एन एस, ठीक है, वो भी अभी इस चीज़ को भी आगे डिस्कस करेंगे। ये वीक कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं, वीक कोवेलेंट बॉन्ड बना देते हैं सबस्ट्रेट के साथ में, कहाँ पर, एक्टिव साइट पे। और क्या करते हैं कि ट्रांजिशन स्टेट डेवलप करते हैं जो हाईएस्ट एनर्जी स्टेट होती है किसी भी पर्टिकुलर एंजाइमेटिक रिएक्शन की। अब प्रॉपर्टीज में जान जाते हैं हम लोग क्या होता है। Enzyme की कुछ प्रॉपर्टीज होती है। Enzyme क्या नहीं करते हैं, don't and dos क्या करते हैं, Enzyme क्या करते हैं और Enzyme क्या नहीं करते हैं। तो Enzyme क्या नहीं करते हैं उनको देख लेते हैं। Enzyme डेल्टा जी को चेंज नहीं करते, ये सब याद रखिएगा। डेल्टा जी जो है गिब्स फ्री एनर्जी जो है उसको चेंज नहीं करते हैं। ठीक है, फ्री एनर्जी का मैंने कॉन्सेप्ट इससे पहले भी वीडियोस में बता रखा है कि फ्री एनर्जी वो एनर्जी होती है जो किसी पर्टिकुलर सिस्टम को काम करने के लिए अवेलेबल होती है, वर्क करने के लिए। Energy available to perform any work is called free energy. ठीक है, उसके अलावा भी उसके अंदर एनर्जी है लेकिन वो फ्री एनर्जी नहीं होगी। ठीक है, तो किसी भी सिस्टम को काम करने के लिए जितनी एनर्जी अवेलेबल होती है उसको बोलते हैं फ्री एनर्जी। ये के इक्विलिब्रियम को इक्विलिब्रियम को भी डिस्टर्ब नहीं करते हैं, ये केमिकल की रिएक्शन को स्टार्ट नहीं कराते हैं। ठीक है, स्टार्ट नहीं कराते, ध्यान रखना। केमिकल रिएक्शन को स्टार्ट कराने के लिए रिएक्टेंट रिस्पॉन्सिबल है, Enzyme नहीं रिस्पॉन्सिबल है। Enzyme रिएक्शन को कैटलाइज कराएगा बस।
बात समझ रहे हो? Enzyme रिएक्शन को कैटलाइज कराएगा, स्टार्ट नहीं कराएगा। ये सब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ये डेल्टा जी को इफेक्ट नहीं करता है। तो फिर होता क्या है एक्चुअली में, होता क्या है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट को कम कर देता है। एनर्जी की रिक्वायरमेंट को कम करने का मतलब कुछ इस तरह से समझो कि आप दस सीढ़ी चढ़ करके ऊपर एक बाल्टी पानी ले जा रहे हो, दस सीढ़ी, कुछ ऐसा हो जाए दस सीढ़ी की जगह आपको पाँच सीढ़ी चलना पड़े, दस सीढ़ी चढ़ के एक बाल्टी पानी ले जाते हो और एक बाल्टी पानी ले जाने के बाद में आपकी डेल्टा जी खत्म हो जाती है, आप बस आप काम नहीं कर पाओगे, थक गए हो, एकदम हिल नहीं पा रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर पाँच सीढ़ी चढ़ना पड़े तो अब आप कितना कितनी बाल्टी ले जा सकते हो, दो बाल्टी, और समय भी कम लगेगा। समय अगर कम लगेगा तो होगा क्या, एनर्जी तो उतनी ही लग रही हो, एनर्जी तो अभी भी दस, दो बाल्टी ले जाओगे तो दस, डेल्टा जी में चेंज नहीं आया, डेल्टा जी वही है, दस ही है, टेन नहीं है, क्लियर। बस रिएक्ट आप पहुंचोगे जल्दी, समय कम लग जाएगा, और जब समय कम लगेगा तो क्या होगा, रिएक्शन की रेट बढ़ जाएगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इंक्रीजेस, अच्छा स्टार्ट केमिकल, ये के इक्विलिब्रियम को डिस्टर्ब नहीं करता है, इक्विलिब्रियम को ये चेंज नहीं करता है। इक्विलिब्रियम को चेंज करने का मतलब भी जरा समझ लेते हैं। इक्विलिब्रियम को चेंज करने का मतलब क्या है, मान लेते हैं कि ए या टू ए चेंज हो रहा है, टू ए सॉरी चेंज हो रहा है टू बी में, ठीक है, टू बी में चेंज हो रहा है। तो हो क्या रहा है, हो क्या रहा है, टू ए चेंज हो रहा है टू बी में। यहाँ पे होगा क्या कि ये टू ए को टू बी में चेंज करने में जो टाइम लग रहा है, ठीक है, पहले मान लेते हैं टेन मिनट लग रहा था, अब क्या हो रहा है Enzyme वाले केस में यही फाइव मिनट लगने लगा है। तो इसको ऑक्यूपाई करने में जो टाइम लग रहा है वो कम कर देगा Enzyme. बनेगा टू ए से टू बी, बस समय कम लगेगा। तो आप ये कह सकते हो कि के इक्विलिब्रियम चेंज नहीं होता है, ये नहीं कि टू ए से फाइव ए बनने लगेगा ना, टू ए से टू ही ए बनेगा, ठीक है। लेकिन हुआ क्या कि वो टू ए से टू बी जो बन रहा था वो बनने में समय कम लगेगा। तो Enzyme ने किया क्या, सोचो Enzyme ने क्या किया, Enzyme ने क्या किया है, के इक्विलिब्रियम को अचीव करने में समय को कम कर दिया। That is the K equilibrium can be achieve easily और more rapidly, you can also say it, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं Enzyme क्या करता है। Enzyme रिएक्शन की रेट को बढ़ा देता है। कैसे बढ़ा देता है? टाइम कम करके, टाइम कम करके, Activation Energy कम करके। Activation Energy कम होगी तो टाइम कम लगेगा, टाइम कम लगेगा तो रिएक्शन की रेट बढ़ जाएगी। मैंने जो शटर वाला आपको एग्जांपल दिया है, बड़ा अच्छा सा एग्जांपल है। अगर उसमें ग्रीस नहीं होगी तो बहुत टाइम लगेगा बंद करने में और बहुत सारी एनर्जी भी लगेगी। अगर ग्रीस लगा होगा, ठीक है, तो टाइम भी कम लगेगा और एनर्जी भी कम लगेगी, आप थकोगे भी कम, आपके अंदर एनर्जी उतनी ही है।
ठीक है, आपके अंदर जो डेल्टा जी है वो उतनी ही है, वो चाहे एक ही शटर को बंद करने में पूरी खर्च कर दो, चाहे उतनी एनर्जी से आप दस शटर बंद कर दो। एक शटर बंद करने में आप दस मिनट लगा दो और चाहे दस मिनट में दस शटर बंद कर दो, बात समझ रहे हो? तो एक हो सकता है दस, ऐसा नहीं कि आपके पास एनर्जी जो है तो फिर आप शटर बंद कर डालोगे, पूरे हमारे लखनऊ की पूरे सारे शटर तुम ही बंद करोगे आकर के रात में, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, थक जाओगे। नॉर्मल नॉन एंजाइमेटिक केस में आप एक में थकोगे और एंजाइमेटिक के केस में आप दस में थकोगे। चलिए देखते हैं, increase rate of reaction, that is, अब एक पॉइंट और बड़ा इंपॉर्टेंट है, R F and R B both, ये दोनों को इंक्रीज कर सकता है। ठीक है, इस पे भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। ये होगी इधर से इधर जो जा रहे हैं वो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन है, मतलब टू ए से टू बी बन रहा हो, ये ये क्या दिखा रहा है, ये रिवर्सिबिलिटी का साइन होता है, ऐसे जो दिखाया जाता है इसको रिवर्सिबिलिटी का साइन कहते हैं। मतलब टू ए से टू बी बन रहा है तो टू बी से टू ए भी बन सकता है। तो इधर से इधर बनने वाली रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, इधर से इधर बनने वाली रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन, तो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन दोनों को चेंज कर सकता है, दोनों को इंक्रीज कर सकता है। ठीक है, इस पर क्वेश्चन आता है, इसको ध्यान रखना, दोनों को चेंज करता है, दोनों को इंक्रीज करता है। Decrease activation energy, activation energy को अभी आगे और अच्छे से समझेंगे, कुछ अच्छी अंडरस्टैंडिंग लास्ट वाले तो लास्ट में देखेंगे, कुछ अलग तरह से उसकी अंडरस्टैंडिंग समझेंगे, वहाँ पे थोड़ा सा इंथैल्पी का कॉन्सेप्ट भी पढ़ेंगे। ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या है, ठीक है, सॉरी ऑप्टिमम पी एच पहले, ऑप्टिमम पी एच की अगर हम लोग बात करते हैं तो Enzymes ऑप्टिमम का क्या होता है, वो कंडीशन जिसमें एंजाइमेटिक एक्टिविटी मैक्सिमम हो। तो मतलब Enzyme की एक्टिविटी जो है वो टेम्परेचर, पी एच, सबस्ट्रेट, इनकी कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है। ठीक है, तो अगर हम लोग पी एच की बात करते हैं तो पी एच में जैसे पेप्सिन है तो पेप्सिन की अलग अलग Enzymes की अलग अलग ऑप्टिमम पी एच हो सकती है। तो वो मैक्सिमम पी एच जिस पे किसी पर्टिकुलर Enzyme की एक्टिविटी मैक्सिमम हो उसको ऑप्टिमम पी एच कहेंगे। क्लियर। पेप्सिन के लिए टू होती है, सलाइवरी एमाइलेज के लिए सिक्स पॉइंट एट होती है और आर्जिनेज के लिए कितनी होती है, टेन होती है। तो अलग अलग Enzymes की अलग अलग होती है। देखो ये एक्सट्रीम एसिडिक कंडीशन में ऑप्टिमम पी एच अपना वर्क कर पा रहा है पेप्सिन, और जो आर्जिनेज कहाँ पे कर रहा है, एक्सट्रीम बेसिक कंडीशन पे। Optimum temperature thirty to forty degree Celsius रहता है। इतने टेम्परेचर अगर Enzyme को दे दोगे तो Enzyme अपनी मैक्सिमम एक्टिविटी शो कर देगा। ठीक है, इसके बाद एक कंसेप्ट आता है जिससे क्वेश्चंस आ जाते हैं, टेम्परेचर कॉफिशिएंट, जिसको क्यूटेन बोलते हैं। क्यूटेन क्या होता है, टू टू थ्री टाइम या टू टू थ्री। क्यूटेन एक फैक्टर है जिसकी वैल्यू बायोलॉजिकल सिस्टम के लिए टू टू थ्री होती है। ठीक है, अभी आगे हम लोग प्रूफ करके भी देख लेंगे इसको। बोला जा रहा था factor by which the rate of reaction increases, increases का सिंबल रहता है हमारे नोट्स में, ध्यान रखना। For every ten degree rise in temperature, ठीक है, for every ten degree rise in temperature, हर दस डिग्री टेम्परेचर पर बढ़ाने पर कितनी बोल सकते हो रिएक्शन की रेट बढ़ रही है, उस फैक्टर को हम लोग बोलते हैं क्या, क्यू टेन। तो क्यू टेन का फार्मूला क्या रहता है, Q ten is equal to, Q ten पे क्वेश्चन आ सकता है, है ना, तो इसको ध्यान रखना है। क्यू टेन इक्वल टू क्या होता है, R two upon R one, ठीक है, की power ten upon T two minus T one, ठीक है। चलिए अब ये है क्या समझ लेते हैं। मान लेते हैं कि कोई पर्टिकुलर एक फिश थी या कोई पर्टिकुलर एक एनिमल था, ठीक है, तो उसमें रिस्पायरेशन रेट देख लेते हैं। मान लेते हैं कोई टेम्परेचर मैंने दिया टेन डिग्री सेल्सियस, तो टेन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, ठीक है, देने पर उसमें रिस्पायरेशन रेट कितनी थी, टेन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर रिस्पायरेशन रेट है उस पर फाइव हंड्रेड या फिफ्टी मान लेते हैं, फिफ्टी टाइम ओपीएम बोल सकते हैं, अगर फिश है तो ओपीएम बोल सकते हैं, ठीक है, अपने ऊपर कुलम को वो ओपन को क्लोज कर रहा है फिफ्टी टाइम, चलिए पर मिनट। दूसरी चीज उन्होंने क्या किया, टेम्परेचर बढ़ा दिया। जब टेम्परेचर ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस किया इसी फिश के लिए, तो पता चला कि रिस्पायरेशन रेट जो थी वो बढ़ करके हो गई हंड्रेड हो गई, ठीक है। चलिए अब ध्यान दे लेते हैं। अब यहाँ पे एक ध्यान चीज ये देना होगा आपको, जो क्वेश्चन आएगा तो हो सकता है ये टेन डिग्री सेल्सियस कर दे और इसको केल्विन में कर दे, तो आपको करना क्या है, दोनों की यूनिट सेम करनी है, चाहे केल्विन को सेल्सियस में चेंज करो चाहे सेल्सियस को केल्विन में चेंज करो, लेकिन दोनों कंडीशन की डिग्री जो यूनिट है, डिग्री नहीं यूनिट सेम रहनी चाहिए। ऐसे यहाँ पर भी ये सेम रहनी चाहिए, ठीक है, तो यूनिट सेम रहनी चाहिए। दूसरी चीज आपको ये ध्यान रखना है कि हो सकता है कि ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे ट्वेंटी फाइव रह जाए, ठीक है, ये भी हो सकता है। चलिए केस से भी रखते हैं, ट्वेंटी फाइव हो जाए, कुछ भी हो सकता है ना, कम भी तो हो सकता है। चलिए तो ट्वेंटी फाइव हो जाए तो क्या होगा, तो फार्मूले में देखो are to हम लोग हमेशा उसको मानेंगे जो हायर है, जो क्या है, जो ज़्यादा है। मतलब अगर इस वाले केस में देखें, केवल इस वाले केस में, ठीक है, तो are to हो जाएगी हंड्रेड, लेकिन अगर हंड्रेड ना होकर के ट्वेंटी फाइव रह जाए तब are to क्या होगी, फिफ्टी होगी, क्योंकि फिफ्टी ज़्यादा है। तो जो ज़्यादा होगी उसको हम लोग are to मानेंगे और जो कम होगी उसको हम लोग आर वन मानेंगे। और यही केस आपके साथ टेम्परेचर में भी आएगा। यही केस कहाँ पर आ रहा है आपका, टेम्परेचर में भी आ रहा है। तो फार्मूला हो गया Q ten equal to R two upon R one ten की power ten upon T two minus T one. T two T one भी वही है, टेम्परेचर वाला केस है। चलिए आ जाते हैं, तो उसको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करते हैं तो R two upon R one, R two आपका कितना आ रहा है, चलिए वाला केस नहीं लेते, ये वाला ही ले लेते हैं। Are to आपका हो गया हंड्रेड, हंड्रेड ज़्यादा वाला अपॉन are one fifty, की power ten upon T two. T two क्या है आपका के ट्वेंटी माइनस टेन, ठीक है, सॉल्व हो गया। क्या सॉल्व हो रहा है, ये गया टू आया और ये ten twenty minus ten upon ten equal to one, तो two two to the power one, तो क्यू टेन आपका कितना आ गया, टू किसी की पावर वन हो जाएगी तो वही रहता है टू। अब यहाँ पे होता क्या है कि ज़्यादातर बायोलॉजिकल रिएक्शन में जो क्यू टेन की वैल्यू है वो टू से थ्री के बीच में ही राइज करती है। तो अब हुआ क्या, अब यहाँ पर कुछ चीज़ें और समझ लेते हैं, ठीक है, कुछ बेसिक्स को थोड़ा सा और जान लेते हैं। बेसिक्स ये बता रहा है कि मान लेते हैं कि ये पर्टिकुलर कोई एक पर्टिकुलर फिश थी जो बगैर Enzyme के, इमेजिन करना है, बगैर Enzyme के लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाएगी, इमेजिन करना है बस कि वो टू ओपीएम ही रिस्पायर कर पा रही थी। Enzyme के आने पर वो, या टू ना लेकर के टू बहुत कम हो गया यार, फाइव कर लेते हैं, फाइव ओपीएम रिस्पायर कर रही थी। Enzyme आ गए, जो Enzyme रिस्पायरेशन में जो Enzyme पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो एंजाइम्स आ गए, ठीक है, और उसके आने पर ये फिफ्टी हो गया। तो Enzyme की प्रेजेंस में रिएक्शन की रेट कितने गुना बढ़ गई, टेन टाइम्स बढ़ गई। लेकिन जब टेम्परेचर बढ़ाया तो कितना हो गया, हंड्रेड हो गया। कितने गुना बढ़ गई, बीस गुना बढ़ गई। तो यही हम लोग पढ़ते हैं कि एंजाइम्स की प्रेजेंस में रिएक्शन की रेट ट्वेंटी टाइम्स तक फोल्ड हो जाती है, इंक्रीज कर जाती है। क्लियर, ट्वेंटी टाइम तक फोल्ड हो जाती है। हालांकि यहाँ पर तो टू ही टाइम हो रहा है, लेकिन ये टू टाइम Enzyme की प्रेजेंस के कारण नहीं हो रहा है, ये टेम्परेचर के इंक्रीमेंट के कारण हो रहा है। तो कंफ्यूज ना होना, इसलिए मैं बता रहा हूँ कंफ्यूज नहीं होना है। ये टू टाइम जो इंक्रीमेंट हुआ है ये टेम्परेचर के इंक्रीज करने से हुआ है, ये डिक्रीज भी हो सकता है। क्लियर, ये डिक्रीज भी हो सकता है। तो अगर डिक्रीज होगा तब क्या होगा, तब हायर वैल्यू ऊपर, तभी भी तभी भी ये प्लस में ही आएगा, क्योंकि तब हायर वैल्यू कोई दूसरी आ जाएगी कंडीशन। वो सब चीज़ें मैंने ट्वेंटी फाइव वाले केस में समझाया है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे अब देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ Enzyme को। ये सारे नोट्स हम अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर देते हैं। इसके अलावा आप लोग खुद भी कोशिश करिए कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि मैं एडिशनल भी बताता हूँ, अगर मैं पाँच पेज पढ़ा रहा हूँ तो सात आठ पेज का नोट्स मैं दे देता हूँ, तो उसको खुद नोट्स आपने बनाते रहिए। कई बच्चे नोट्स बना रहे हैं, लगातार बना रहे हैं, ठीक है। और एक क्वेश्चन और मन में सोचिएगा कि एक कोई कंडीशन है, उसी केस में उसी केस में मान लेते हैं कि क्यू टेन जो आया है टू, ठीक है, कब, जब टेम्परेचर टेन डिग्री था, रिस्पायरेशन रेट फिफ्टी था तब, और फिर टेम्परेचर जब ट्वेंटी हो गया, रिस्पायरेशन रेट क्या हो गया आपका हंड्रेड हो गया था, ठीक है। इस केस में क्यू टेन टू था, क्वेश्चन ये होगा, मन में सोचिएगा आप लोग या कमेंट करना होगा तो करिएगा कि कितना रिस्पायरेशन रेट, ये रिस्पायरेशन रेट है, कितना रिस्पायरेशन रेट हो कि क्यूटेन वन पॉइंट फाइव हो। ठीक है, ये सोचिएगा, उसी फार्मूले में रख के सॉल्व करिएगा। चलिए आते हुए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अभी। चलिए देखते हैं, तो क्लासिफिकेशन ऑफ Enzyme की ओर मूव करते हैं। तो क्लासिफिकेशन ऑफ Enzyme की अगर हम लोग बात करें तो क्लासिफिकेशन ऑफ Enzyme, Enzymes को क्लासिफाई किया गया है उनके फंक्शंस के बेस में सिक्स क्लास में। तो first one is oxido reductase. इसमें से ज़्यादातर में कुछ रखना नहीं है, नाम से पता चल रहा ऑक्सीडे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन करा रहा हो। ऐसी कोई Enzymes जो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन कराती हैं उनको हम लोग कहते हैं ऑक्सीडो रिडक्टेज। ऐसे Enzyme ढेर सारे आपको ई टी एस में देखने को मिल जाएंगे, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है और इलेक्ट्रॉन के फ्लो होने में क्या होता है, एक जगह से इलेक्ट्रॉन निकलता है दूसरी जगह पहुँचता है। ठीक है, तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो रहा है। ठीक है, ऑक्सीडेशन क्या होता है, रिडक्शन क्या होता है, वो हम लोग केमिस्ट्री वाले जब सेक्शन में पहुंचेंगे, प्योर केमिस्ट्री वाले में, वहाँ पे देखेंगे। एग्जाम्पल दिया गया है लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज। दूसरा है ट्रांसफरेज। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें अभी सीखने वाली भी हैं। ट्रांसफरेज क्या होता है, ऐसे कुछ भी Enzymes जो पर्टिकुलर किसी ग्रुप को ट्रांसफर कर देते हो, एक कंपाउंड से दूसरे कंपाउंड में ट्रांसफर कर देते हो, जैसे ए टी पी। ठीक है, ए टी पी चेंज होती है, आप लोग रिएक्शन पढ़ते होगे ना, ए टी पी क्या करती है, ए टी पी के रिएक्शन में पार्टिसिपेट होकर के ए डी पी में चेंज हो जाती है। जो टी था वो डी में चेंज हो जाता है, मतलब ट्राई से डाई रह जाता है, मतलब एक फॉस्फेट कहाँ जाता है, तो एक फॉस्फेट कहीं ना कहीं दूसरे कंपाउंड में जुड़ जाता है। ठीक है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से glucose one comma six phosphate में चेंज हो जा रहा है। तो ये फॉस्फेट को ट्रांसफर करने वाले जो Enzymes हैं वो पर्टिकुलर क्या हो जाएंगे, उनको हम लोग बोलेंगे ट्रांसफरेज Enzyme. जिसमें से एक एग्जांपल हमने बोला है ए टी पी, और फॉस्फे फॉस्फोराइलेशन कराने वाले Enzymes को हम लोग बोलते हैं काइनेज। ठीक है, फॉस्फोराइलेशन फॉस्फेट ऐड करने वाले Enzymes को कहते हैं काइनेज। फॉस्फेट को रिमूव करने वाले Enzymes को बोलते हैं फॉस्फेटेज, जो फॉस्फेट को रिमूव कर दे। फॉस्फेटेज जो फॉस्फेट को कहीं पे ऐड कर दे, क्या बोलेंगे, काइनेज। ठीक, आगे बढ़ते हैं। हाइड्रोलेज, नाम से पता चला, हाइड्रोलेज, हाइड्रोलिसिस करते हैं transfer to groups to H two O, H two O को ग्रुप्स ट्रांसफर कर देते हैं। कैसे एच टू ओ को ग्रुप्स ट्रांसफर कर देते हैं, मान लेते हैं जैसे कि हम लोग कोई ईस्टर ले लेते हैं, सी एच थ्री इमेजिन कर लेते हैं, C double bond O O C H three. चलिए ठीक है, अब यहाँ पर एच टू ओ आ गया पार्टिसिपेट करने, तो एच टू ओ के आने पे हुआ क्या, एच टू ओ आया, H ठीक है, और H और O ये बॉन्ड, ठीक है। हुआ क्या, ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो गया, ये वाला बॉन्ड एच टू ओ के आने पे Enzyme की प्रेजेंस में, और ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो गया। इसने इसके साथ बॉन्ड बना लिया और इसने इसके साथ बॉन्ड बना लिया। हुआ क्या, ये जो ग्रुप था, ये वाला ग्रुप, ये वाला ग्रुप H को चला गया और ये वाला जो ग्रुप था पूरा, ये वाला O H को चला गया। तो इस पूरी प्रोसेस को कराने में जो Enzyme पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसको बोलते हैं हाइड्रोलेजेस, ठीक है। ये हाइड्रोलेजेस करते हैं, जैसे कि प्रोटीएज जितने भी जितने भी डाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं ना एंजाइम्स, वो सारे के सारे क्या है, हाइड्रोलेजेस है। क्लियर। आगे आता है आइसोमेरेज। आइसोमेरेज क्या करते हैं, इन्होंने क्या किया है, पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को तोड़ दिया और तोड़ करके दूसरे मॉलिक्यूल को ग्रुप्स प्रोवाइड करा दिए। ध्यान रखना, इसने क्या किया है, हाइड्रोलेज ने क्या किया, पर्टिकुलर हाइड्रोलेज की बात कर रहा था मैं, हाइड्रोलेजेस ने क्या किया, पर्टिकुलर मॉलिक्यूल को तोड़ दिया, इस ईस्टर को तोड़ दिया और तोड़ करके किसी दूसरे ग्रुप that is water को ये ग्रुप प्रोवाइड करा दिया। लेकिन आइसोमेरेज में ऐसा नहीं होता है। आइसोमेरेज में क्या होता है, विद इन मॉलिक्यूल जो ग्रुप्स होते हैं वो मूव कर जाते हैं। विद इन मॉलिक्यूल ग्रुप्स के मूव करने से क्या बन जाता है, आइसोमेरेज बन जाता है। जैसे कि एल्डिहाइड कीटोन में चेंज हो जाता है, जैसे कि ग्लूकोज फ्रक्टोज में चेंज हो जाए, ग्लूकोज एल्डिहाइड है ना, तो वो फ्रक्टोज में चेंज हो जाए, कीटोन में चेंज हो जाए, इसको बोलता है आइसोमेरेज। बोला जा रहा है आइसोमेराइजेशन। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, intra molecular group transfer. Isomerase क्या करता है, इंट्रा, इंट्रा मतलब विद इन ग्रुप, इंटर मतलब बिटवीन टू, या इंट्रा का मतलब हो गया with in molecule, intra molecular, और इंटर मॉलिक्यूलर का मतलब between two molecules. Triose phosphate isomerase. Ligase क्या करते हैं, लाइगेज जीवन काल से आप लोग पढ़ते चले आ रहे हो, बहुत छोटे थे तब से पढ़ रहे हो, कि परफॉर्म कंडेंसेशन, ये जोड़ देते हैं। लाइगेशन, आप लोग डी एन ए लाइगेज पढ़ते हो, जैसे एक ये कार्बन कार्बन है, ठीक है, कार्बन कार्बन को आपस में, या इनकी डिहाइड्रोलिसिस करवा दो और इनको आपस में जोड़ दो, तो डिहाइड्रोलिसिस कराने में जो एंजाइम्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, डिहाइड्रोलिसिस कराने में जो Enzyme पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको लाइगेज कह सकते हो। क्लियर। डिहाइड्रोलिसिस कराने में जो एंजाइम्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको लाइगेज कर सकते हैं। एक बात जान लेना कि लाइगेज जब Enzyme पार्टिसिपेट करता है उस समय कोई ग्रुप रिलीज होता है, जैसे वाटर रिलीज होता है, जैसे यहाँ पर ये वाला बॉन्ड टूटा, ऑक्सीजन पे माइनस कार्बन पे प्लस, ये वाला बॉन्ड टूटा, ऑक्सीजन पे माइनस कार्बन पे हाइड्रोजन पे प्लस, अब ये प्लस माइनस कैंसिल आउट हो गया और ये प्लस माइनस कैंसिल आउट हो गया, बॉन्ड बन गया, ये जुड़ गए, कार्बन और ऑक्सीजन जुड़ गए। तो जोड़ने वाला काम क्या करता है, लाइगेज करता है, फिर भी कोई कहिए, ठीक है, और रिलीज भी करता है, एच टू ओ रिलीज कर, जबकि हाइड्रोलेज में रिलीज नहीं हो रहा था वहाँ पे, बल्कि यूज़ हो रहा था एच टू ओ, ठीक है, या कुछ और भी यूज़ हो सकते हैं, अलग अलग केमिकल्स भी यूज़ हो सकते हैं। आगे है लाइएज, इन दोनों में अंतर याद रखना। लाइएज क्या करते हैं, लाइएज अलग काम कर रहे हैं। लाइगेज ने क्या किया है, लाइगेज ने जोड़ा है। लाइगेज क्या करते हैं, कार्बन है, डबल बॉन्ड है, ठीक है, उसने क्या किया, मान लेते हैं एच सी एल से रिएक्शन, इधर उधर कुछ लगा हुआ है उससे नहीं मतलब है, ठीक है, एच सी एल से रिएक्शन, उसने क्या किया, बॉन्ड ब्रेक कर दिया, एक तरफ H को जोड़ दिया और एक तरफ Cl को जोड़ दिया, ठीक है। तो ये काम किया किसने, लाइगेज ने। एक काम और कर सकता है कि मान लेते हैं यहाँ पे पहले से ही H था और OH था, तो ये भी कर सकता है कि H O H आपस में जुड़ के एच टू ओ बना ले, that is dehydrolysis हो जाए और ये बॉन्ड बन जाए। तो मतलब ये डबल बॉन्ड बना भी सकता है और डबल बॉन्ड को ब्रेक भी कर सकता है। ये हो गया लाइगेज का काम, क्लीव्स और फॉर्म डबल बॉन्ड, जैसे कि आप लोग फ्यूमरेज पढ़ते हो, ठीक है, फ्यूमरेज पढ़ते हो। चलिए अब हम लोग और आगे की तरफ मूव करेंगे टॉपिक को। तो अगर वीडियो का कंटेंट समझ में आ रहा है तो आप लोग थोड़ा सा पाँच सेकंड के लिए पॉज करिए, लाइक वाइक कर दीजिए, चैनल अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। अपने जूनियर्स को, अपने कलीग्स को, अपने सीनियर्स को, सबको शेयर कर दीजिए और आगे वीडियो का आनंद लीजिए। चलिए देखते हैं, ये सब चीज़ें तो आप लोग बहुत ही बाल्यकाल से पढ़ते चले आ रहे हो, बहुत छोटे रहा करते थे तब से जान रहे हो, लेकिन आप कुछ एक नई अंडरस्टैंडिंग बनाएंगे हम लोग, कुछ नए टॉपिक्स को भी सीखेंगे। क्या सीखेंगे, बोला जा रहा है Enzymes का अगर केमिकल कंपोजिशन की बात करें तो Enzymes के केमिकल कंपोजिशन, Enzymes कोई भी अगर पर्टिकुलर Enzyme ले तो Enzymes के अंदर जनरली ज़्यादातर Enzymes में दो पार्ट होते हैं, एक नॉन प्रोटीनस पार्ट होता है और दूसरा प्रोटीनस होता है। अच्छा, कुछ Enzymes होते हैं जिनके अंदर प्रोटीन होती ही नहीं है, केवल नॉन प्रोटीन होती है, जिसका मैंने एग्जांपल राइबोजाइम दिया, ठीक है। और कुछ Enzymes ऐसी भी हो सकती हैं जिनमें नॉन प्रोटीन ना हो, केवल प्रोटीन ही प्रोटीन हो, प्योर प्रोटीनस हो, जैसे कि अल्फा एमाइलेज वगैरह, ठीक है। हालांकि इस इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्शन भी है, लेकिन कुछ बुक्स में अल्फा एमाइलेज को बोला गया है, ठीक है। चलिए आ जाते हैं मेन कॉन्सेप्ट पे। तो मैक्सिमम Enzymes क्या होते हैं, प्रोटीन और नॉन प्रोटीन से मिलके बने हुए। नॉन प्रोटीन वाले पार्ट को हम लोग कहते हैं कोफैक्टर और प्रोटीन वाले पार्ट को बोलते हैं एपो Enzyme. दोनों इंपॉर्टेंट है। कैसे दोनों इंपॉर्टेंट है, एक इसके स्ट्रक्चर को हम लोग जरा फील करके समझेंगे, कोफैक्टर के स्ट्रक्चर को थोड़ा सा फील करेंगे और जानेंगे कैसे दोनों इंपॉर्टेंट है। मान लेते हैं कि ये Enzyme जो प्रोटीन की चेन से मिलकर बनी हुई है, चार चेन है, ठीक है, इमेजिन कर लो। तो वन टू थ्री फोर। और एक बात बता दें, जो फिंगर है मेरी, वो फिंगर क्या है? Cofactor, फिंगर cofactor है। अगर चेन हटा देंगे तो ये तीन तभी भी बनी रहेंगी, डिस्टर्बेंस आएगा, स्ट्रेन आएगा। लेकिन इमेजिन करो अगर फिंगर हट जाएंगी तब क्या होगा? पूरा का पूरा स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो जाएगा। मतलब जितना इम्पोर्टेंट चेन है, ये पॉलीपेप्टाइड की चेन है, उतनी इम्पोर्टेंट ये फिंगर भी है। जितना इम्पोर्टेंट ये एपो Enzyme है, उतनी इम्पोर्टेंट Cofactor भी है। अब ये Cofactor भी दो तरह के हो सकते हैं, एक हो सकते हैं इनऑर्गेनिक, दूसरे हो सकते हैं ऑर्गेनिक। ठीक है, इनऑर्गेनिक को तो Cofactor ही बोल देते हैं रैंडम, लेकिन ऑर्गेनिक के लिए एक स्पेशल टर्म लिया गया है जिसको बोला गया है को Enzyme. तो किसी भी Enzyme का वो Cofactor वाला पोर्शन जो ऑर्गेनिक नेचर का हो। ऑर्गेनिक क्या होता है, चलिए एडिशनल जानकारी भी ले लेते हैं। ऑर्गेनिक का मतलब क्या होता है? ऐसा कोई भी कंपाउंड जिसके अंदर कार्बन होता हो उनको ऑर्गेनिक कहते हैं। लेकिन इसके एक्सेप्शन है, carbon dioxide, carbon monoxide, bicarbonate, carbonate, ये सब ऑर्गेनिक, या H two C O three, carbonic acid, ये सब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में नहीं आते हैं। क्लियर, ये एक्सेप्शन है, इनमें कार्बन तो है लेकिन ये ऑर्गेनिक नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये कार ऑर्गेनिक नहीं है। ऑर्गेनिक क्या है इनके अलावा glucose, fructose, methane, ethane, propane, butane, hexane, heptane, बहुत कुछ। ठीक है, चलिए अब इसमें भी एक दो कंसेप्ट आ रहा है। क्या आ रहा है? अगर ये ऑर्गेनिक जो है वो अगर टाइटली बाउंडेड है Enzyme से, ये Enzyme है, ठीक है, ये Enzyme है, ये Enzyme है, अरे वाह, ये देखिए भैया चमकदार Enzyme, और ये इसका को Enzyme है, या बोल सकते हो ये एपो Enzyme है और ये इसका को Enzyme है। अगर ये टाइटली बाउंड है तो हम लोग इसको बोलते हैं, और ये ऑर्गेनिक नेचर है, प्लास्टिक है भैया, ऑर्गेनिक ही होगा, ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? Prosthetic group. लेकिन अगर ये टाइटली बाउंड ना हो, ठीक है, लूजली बाउंड हो, ये देखिए लूजली बाउंड है, ठीक है, तो लूजली बाउंड है तो इसको हम लोग को सबस्ट्रेट की तरह मान के चलते हैं। अब एक नया टर्म आया कि को सबस्ट्रेट क्या होते हैं। तो को सबस्ट्रेट क्या होते हैं? को सबस्ट्रेट सबस्ट्रेट की तरह ही होते हैं जो Enzyme से बाइंड कर जाते हैं, लेकिन लूजली बाइंड करते हैं।
ठीक है, Enzyme के कांटेक्ट में आते हैं, Enzyme से बाइंड करते हैं, लेकिन प्रोडक्ट में चेंज नहीं होते हैं। ठीक है, प्रोडक्ट में चेंज नहीं होते, इंपॉर्टेंट बात है। सबस्ट्रेट और को सबस्ट्रेट में अंतर यह है कि सबस्ट्रेट Enzyme से बाइंड होकर के प्रोडक्ट में चेंज हो जाते हैं, लेकिन को सबस्ट्रेट Enzyme से बाइंड होकर के प्रोडक्ट में चेंज नहीं होते हैं। वो बस पे जाते हैं, बस का मतलब Enzyme, जाते हैं बस पे बैठते हैं और फिर उठर के दूसरी बस पे चले जाते हैं, वहाँ बैठते हैं। मतलब बस के चलने से पहले ही, केमिकल रिएक्शन की शुरुआत होने से पहले ही, बस के चलने से पहले ही उतर के वो दूसरी बस पे बैठ जाते हैं। ठीक है, फिर वहाँ पर भी यही करते हैं, फिर तीसरी बैठ जाते हैं। मतलब बस के वही ओवरऑल वो कहाँ हैं, अभी भी वो वही स्टेशन पे ही हैं। ठीक है, इनको बोलते हैं को सबस्ट्रेट। उम्मीद है कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा को सबस्ट्रेट का। ठीक है, कि प्रोडक्ट में चेंज नहीं होते। चलिए अब टॉपिक को और आगे बढ़ाते हैं और बड़ा इंटरेस्टिंग वे में कुछ को फैक्टर्स के बारे में पढ़ते हैं। कुछ को फैक्टर मैंने दिए हैं, जिनको को फैक्टर्स में जो स्पेसिफिकली को Enzyme जिनको कहते हैं वो मैंने अभी नोट्स में नहीं दिया है, क्योंकि लिस्ट बड़ी लंबी हो जाएगी, वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी खिंच रही है। ठीक है, तो उनको जिसको चाहिए वो अलग से मैं उसकी पिक दे दूंगा, उसको भी याद ही करना होगा। तो कहाँ पे दे दूंगा पिक, टेलीग्राम ग्रुप में। मेरे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आप हमसे अलग से भी कमेंट में मांग सकते हैं, या मैं डिस्क्रिप्शन में, सब वीडियोस की डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक देता हूँ, जहाँ पर मैं अपने सेल्फ मेड नोट्स भी प्रोवाइड कराता हूँ। ठीक है, और अगर पर्सनल कोई क्वेरी है वो भी बताता हूँ। चलिए देखते हैं। तो को फैक्टर की अगर हम लोग बात करते हैं तो अलग अलग को फैक्टर्स है, जैसे कि कॉपर। तो कॉपर में कहाँ पे पाया जाता है, साइटोक्रोम ऑक्सीडेज में। जब आप अनसॉल्व सॉल्व करना शुरू करे हो गए या अभी तक नहीं किए हो तो गलत बात है, आप शुरू कर दो, क्योंकि मैंने फिफ्टी परसेंट सिलेबस कंप्लीट कर दिया है। अठारह वीडियोज़ हमको याद आ गया, अठारह वीडियोज़ मैंने Biochemistry ऑफ प्रोटीन की दी हैं। Biochemistry of Enzyme में अठारह वीडियोज़ नहीं मिलने वाली है, ये चार से पाँच वीडियोज़ में न्यूमेरिकल प्रैक्टिस प्रैक्टिस सब मिला करके हो जाएंगी। तो मतलब Biochemistry ऑफ प्रोटीन बहुत ही इंपॉर्टेंट था और फिफ्टी परसेंट सिलेबस को कवर कर रहा था। फिफ्टी परसेंट हो गया है, अनसॉल्व खरीद लिए और जम करके प्रैक्टिस स्टार्ट कर दीजिए। dbt के लिए ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए साइटोक्रोम ऑक्सीडेज याद रखना है, हर कहीं पे याद भी नहीं रखना, मैं सिखा रहा हूँ। F E plus F E plus two, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, साइटोक्रोम, कैटलेज और परऑक्सीडेज। ठीक है, तो इसका जो trick है वो है कैट पर साइट। ठीक है, कैटलेज, परऑक्सीडेज और साइटोक्रोम ऑक्सीडेज कहाँ पे पाया जा रहा है, कैट पर साइट। ठीक है, साइट मतलब नज़र, कैट पर नज़र है, बिल्ली पे नज़र है, क्लियर, साइट। ठीक है, चलिए स्पेलिंग थोड़ा अलग है, पोटेशियम, पोटेशियम नाम से पता चल रहा है, पास है पोटेशियम, पास है पायरुवेट काइनेज। रटना ये इसके पूछा गया क्वेश्चन, पास है पोटेशियम, पास है pyruvate kinase. A for acid, B for base, C for catalyst, पास है पोटेशियम, पास है पायरुवेट काइनेज। ठीक, चलिए मैग्नीशियम, मैग्नीशियम में बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक महोदय थे, उनका नाम था पीएच, और उनकी मंगनी हो गई, मंगनी मतलब इंगेजमेंट कहते हैं शायद, मंगनी हो गई। तो अब भैया जो उनकी होने वाली धर्मपत्नी, अब उनको पीएच नहीं कहते बल्कि पीएचजी कहते हैं, बस क्या कहते हैं पीएचजी। कब? जब मंगनी हो गई मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम के केस में पीएचजी, पी मतलब पायरुवेट काइनेज, एच मतलब हेक्सोकाइनेज, और जी मतलब glucose six phosphate, glucose six phosphatase, sorry क्या होगा, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज, एज नहीं लगाया मैंने, एज लगा दे रहे, फॉस्फेटेज। चलिए मन, मैग्नीज, मन की बात कुछ हो रही है, ठीक है। तो अपने मन में जो है उसको अपने रब से, अपने खुदा से, अपने ईश्वर से, अल्लाह से उसकी अर्जी लगाओ। रब से अर्जी, मन की बात की कहाँ अर्जी लगाओ, रब से। रब मतलब राइबो न्यूक्लियोटाइड रिडक्टेज, और अर्जी मतलब आर्जिनेज, ये इंपॉर्टेंट है, आर्जिनेज पे क्वेश्चन आया है, इस पे क्वेश्चन आया है, टिक कर रहा हूँ, ठीक है, टिक कर रहा हूँ भैया, इस पे आया है क्वेश्चन और इस पे आया है, ठीक है। और भी लिस्ट है थोड़ी सी, देखते हैं, ठीक है। तो नई लिस्ट है मॉलिब्डेनम, मॉलिब्डेनम भी इंपॉर्टेंट है, डाइनाइट्रोजनेज है, पढ़ते हो गए एमओएफई प्रोटीन, आप लोग नाइट्रोजन फिक्सेशन में पढ़ते हो गए, मॉलिब्डेनम वहाँ से आया, ठीक है। निकल, क्या निकल, यूरिया निकल, ठीक है, बॉडी के अंदर से हम लोगों को, बॉडी के लिए पॉइजन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी। अभी जब P V P Y Q solve करोगे ना तो पता चलेगा आपको, ठीक है। मेरा तो नेट हो गया, तीन बार हो गया, अभी परसों वाला भी एक हुआ है। परसों कौन सा हुआ है, एक साल पहले एक केस हो गया था, एक क्वेश्चन सही था उसको गलत वो लोग मान रहे थे, तो उसका रिजल्ट अभी परसों आया, C S I R NET का है, तो उसमें भी क्वालिफाई हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं, जैसे निकल, निकल में यूरिएज, यूरिएज जो Enzyme है वहाँ पर कौन सा है वो, वो कोफैक्टर होता है, निकल, ठीक है। सेलेनियम की बात करते हैं, इसमें कौन है, ग्लूटाथियोन परऑक्सीडेज, जी पी एस याद रखना, ग्लूटाथियोन परऑक्सीडेज के यहाँ पर है सेलेनियम में, यह भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो जो ऐसे तो बहुत सारे, ज़्यादातर इंपॉर्टेंट मैंने बताए हैं आपको इसीलिए, ठीक है। Zinc, alcohol dehydrogenase, carbonic anhydrase, carboxypeptidase A B C, इसको ए सी सी सीमेंट आती है उससे याद रखना। जिंक जो है किसमें पाया जाता है, ए सी सी सीमेंट आती है ना, बिरला सीमेंट और ड्रामा पता नहीं कौन कौन से ऐसे ए सी सी सीमेंट भी एक आती है, तो उसमें ए मतलब अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज, सी मतलब कार्बोनिक एनहाइड्रेज और सी मतलब कार्बोक्सी पेप्टाइडेज ए और बी, सी में नहीं, ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने कोफैक्टर पढ़ लिए। को Enzyme की अगर आपको लिस्ट चाहिए तो बताइएगा, मैं उसकी फ़ोटो भेज दूंगा। ठीक है, तो उसको भी याद करना होगा, उससे भी क्वेश्चंस आते हैं। आ जाते हैं हम लोग एक फिर से एक नए कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं और ये आज की वीडियो का लास्ट टॉपिक रहेगा। <coughs> कॉन्सेप्ट ऑफ Activation Energy, कुछ अलग तरह से Activation Energy को सिंबलाइज कर रहे हैं ई ए के थ्रू। होती क्या है Activation Energy? Activation Energy होती है the minimum, minimum word बड़ा इंपॉर्टेंट है, minimum amount of energy require by any substrate to get convert into product. किसी भी सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में चेंज करने के लिए जो minimum amount of energy require है उसी को हम लोग क्या कह रहे हैं, उसी को हम लोग कह रहे हैं Activation Energy. ठीक है, बोलो भाई बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? उसी को हम लोग कह रहे हैं Activation Energy. चलिए देखते हैं Activation Energy का मिनिमम का वर्ड का मतलब जरा समझ लेते हैं। मिनिमम वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। मिनिमम क्या है, जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई पर्टिकुलर बैट्समैन है और ये बाउंड्री है। ठीक है, I P L start होने वाला है, थोड़ा क्रिकेट की बात हो जाए तो उसको जितनी भी पावर लगानी है, एनर्जी लगानी है बॉल पे, कि बॉल आकर के यहाँ पे गिरे तो सिक्स हो गया। अगर इससे कम लगाएगा तो बॉल यहीं गिर जाएगा, सिक्स नहीं हो पाएगा। और अगर इससे ज़्यादा लगाएगा बॉल यहाँ गिरेगी, अब क्या होगा, अभी भी सिक्स ही होगा। ठीक है, कुछ बदलने वाला नहीं है। लेकिन अगर कम लगाएगा तो सिक्स से कम आ जाएगा आंसर। तो इससे हमको पता चला कि मिनिमम कितनी लगाए कि सिक्स हो जाए। तो मिनिमम जो है वैल्यू उसी को यहाँ पर भी Activation Energy, अगर उससे ज़्यादा एनर्जी भी दे दोगे तब भी क्या होगा, तब भी रिएक्टेंट प्रोडक्ट में ही चेंज होगा। लेकिन जो एनर्जी है, जो एनर्जी रिलीज हो रही है, ठीक है, वो बोल सकते हो ज़्यादा रिलीज हो जाएगी। जो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, ज़्यादा एनर्जी रिलीज हो जाएगी वहाँ पर। ठीक है, चलिए in case of enzymatic reaction, enzymatic reaction में अगर हम लोग देखते हैं तो यही Activation Energy कम हो जाती है। अब देखो क्रिकेट की बात कर रहे हैं, होता क्या है कि जो एंजाइमेटिक रिएक्शन होती है वहाँ पर Activation Energy क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। अब आजकल क्रिकेट में केवल पावर ही नहीं लग रही है, अब आजकल फिजिक्स भी लग रही है। वो ज़्यादा से ज़्यादा टॉर्क जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, जैसे आप लोग क्रिकेट देखते होंगे तो वो लोग क्या करते होंगे, बैट को बॉल के कांटेक्ट में कम समय तक रखना चाहते हैं। जितना ज़्यादा देर तक लगाओगे उतनी ज़्यादा पावर लगानी पड़ेगी, और जितनी कम समय तक लगाओगे उतनी ज़्यादा टॉर्क जनरेट होती है। फिजिक्स में टॉर्क बोलते हैं उसको। वो आप लोग बचपन में पढ़ते हो ना, दरवाजे में जो खींचने के लिए वहाँ पे लगा उसको और साइड कर दो, जितना साइड से खींचोगे उतनी ज़्यादा ताकत लगेगी, तो वो टॉर्क वाला कंसेप्ट समझाना चाह रहे थे। ठीक है, तो होता क्या है, जैसे एकदम ऐसे मार दिया बस हो गया, ऐसे ऐसे मारा, क्या किया उन्होंने, जैसे धोनी वाला वो हेलीकॉप्टर वाला है, उसने क्या किया, बहुत ही कम समय के लिए बॉल और बैट को एक दूसरे के कांटेक्ट में लाए।
जिससे क्या हुआ कि टॉर्क जनरेट हुआ, टॉर्क जनरेट हुआ, एनर्जी कम लगानी पड़ी उसको, या बॉटम हैंड का इस्तेमाल आप लोग सुनते होंगे आजकल, ठीक है। तो टॉर्क जनरेट हुआ, एनर्जी कम लगानी पड़ी, खुद की एनर्जी कम लगानी पड़ी, या टाइमिंग बोल सकते हो, टाइमिंग बढ़िया कर देने से एनर्जी कम लगी, और टाइमिंग खराब है तो एनर्जी ज़्यादा लगानी पड़ेगी, ठीक। वही चीज़ ये भी कर रहा है। ये कर क्या रहा है, ये Activation Energy को कम कर दे रहा है, जो मिनिमम एनर्जी चाहिए थी उसको और कम कर दिया, ठीक। अब यहाँ पे मैंने दो ग्राफ पढ़ाए हैं आपको, दो ग्राफ समझाने की कोशिश की है, ज़्यादातर बुक्स में एक ही मिलता है, लेकिन ऐसे ग्राफ्स भी आ सकते हैं, ठीक है। हो क्या रहा है देखते हैं जरा। ये ग्राफ मैंने प्लॉट किया फ्री एनर्जी और रिएक्शन कोऑर्डिनेट के बीच में, फ्री एनर्जी और रिएक्शन कोऑर्डिनेट के बीच में। रिएक्शन कोऑर्डिनेट मतलब रिएक्शन इन प्रोग्रेस, रिएक्शन हो रही है, बढ़ रही है आगे की तरफ। तो देखो यहाँ पर इस पॉइंट पे क्या है, एनर्जी ऑफ सबस्ट्रेट। इस पर्टिकुलर पॉइंट पे हम लोग को मिल रहा है एनर्जी ऑफ सबस्ट्रेट। और जब हमने इस, इस सबस्ट्रेट को एनर्जी दी, बढ़ गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई, इस पॉइंट के बाद में ये सबस्ट्रेट चेंज हो गया प्रोडक्ट में, ठीक है। जब ये प्रोडक्ट में या इस सब इस पॉइंट पे सबस्ट्रेट चेंज होने लगा प्रोडक्ट में, ऐसे बोलना चाहिए, चेंज हो नहीं गया, अभी होने लगा, ठीक है। इसके बाद ये धीरे धीरे प्रोडक्ट में चेंज हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, यहाँ पे हमें प्रोडक्ट मिल गया। अब इस पॉइंट पे जो एनर्जी है प्रोडक्ट की, वो कहाँ पे मिलेगी हमें, कहीं यहाँ पे मिलेगी। इस एनर्जी को हम लोग ने ई पी मान ई पी मान लिया, ई पी मतलब एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट। अभी सिर्फ रेड वाले की बात कर रहे हैं, और इसका मतलब एनर्जी ऑफ सबस्ट्रेट इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे हम लोग को एनर्जी ऑफ सबस्ट्रेट ई एस बोल सकते हो, इस पॉइंट पे E P energy of product मिल रहा है। ये कब हो रहा है, जब केवल सबस्ट्रेट है, ठीक है। लेकिन जब भी हमने क्या किया, इसी सबस्ट्रेट में Enzyme भी ऐड कर दिया, तो ये क्या हुआ, रिएक्शन से प्रोडक्ट में कब चेंज हो गया, या इसी पॉइंट पे चेंज हो गया, कब, इस पॉइंट पे चेंज हो रहा है, क्लियर। यहाँ पे ये पॉइंट, मतलब इसको क्या कर रहा है, यहाँ पर ये कम एनर्जी पे ही चेंज हो रहा है, इस इतने वैल्यू पे ही चेंज हुआ जा रहा है। मतलब हुआ क्या, Activation Energy कितनी आई, इतनी ही आई, ठीक है। Activation Energy कितनी आ गई, इतनी आ गई, यहाँ से यहाँ के बीच में। जब सबस्ट्रेट केवल था तब Activation Energy ज़्यादा थी, क्लियर। अब जो आगे की बात आ रही है कि यहाँ पर हमें मिल गया ये। अब देखो दोनों में अंतर देखो, जो ई पी और ई एस, Activation Energy तो कम कर दी, वो तो समझ में आ गया, लेकिन आप एक चीज़ ये ध्यान दीजिए कि ई पी जो है या ई एस जो है, और ई पी ई पी यहाँ पे मिल रहा है, सॉरी ई एस यहाँ पे मिल रहा है और ई पी यहाँ पे मिल रहा है, एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट। कौन कम है, ई पी कम है, मतलब प्रोडक्ट की एनर्जी कम है, प्रोडक्ट की एनर्जी कम है सबस्ट्रेट की एनर्जी ज़्यादा है, मतलब जब सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट में चेंज हुआ तो एनर्जी निकल गई, एनर्जी का निकल जाना कहलाया जाता है एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। ऐसे ग्राफ दे देंगे, पूछेंगे बताओ इस ग्राफ से बताओ एनर्जी प्रोसेस एक्सोथर्मिक है या इंडोथर्मिक है, तो इन दोनों में कंपेयर कर लेना, ठीक है। इस केस में इसके जस्ट अपोजिट हो रहा है, वही लिखा हुआ है here energy of product E P is less than E R, so reaction is exothermic. Clear. चलिए यहाँ पर आ जाते हैं हम लोग, इसमें भी वहीं से स्टार्ट हुआ लेकिन यहाँ पर है, ठीक है। तो इस पॉइंट पे हमको ई पी मिल रहा है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ई पी ज़्यादा है और ई एस कम है, तो ई एस कम है ई पी ज़्यादा है। इस बार ई एस कम है, ई एस कम है और ई पी ज़्यादा है, तो मतलब प्रोडक्ट की एनर्जी ज़्यादा है, मतलब एनर्जी उसने एब्जॉर्ब कर ली, उसके अंदर एनर्जी बढ़ गई। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे, क्या बोलेंगे भैया, इसको हम लोग बोलेंगे कि ये इंडोथर्मिक प्रोसेस है या इंडरगोनिक भी बोलते हैं इसको, एक्सरगोनिक भी बोलते हैं। तो इस तरह से आज के वीडियो का कंटेंट जो है वो कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में अब हम लोग क्या जानने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट Enzyme काइनेटिक्स, ठीक है। वहाँ पर हम लोग Enzyme काइनेटिक्स के बारे में जानेंगे, माइकेलिक मेंटन इक्वेशन को समझेंगे और उसी से हम लोग अलग अलग उसके डेरिवेशन जैसे कि लाइन वीवर वर्क प्लॉट या हॉफस्टी प्लॉट, इस तरह के और भी बहुत सारे प्लॉट्स हैं उनको भी डिस्कस करेंगे और वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और उसके बाद उसकी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझेंगे इनहिबिटर्स के बारे में और then after खूब ढेर सारे न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करेंगे। तो चार से पाँच वीडियोज़ यहाँ पर हम लोगों को यूज़ रहेंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर वीडियो समझ में आ गई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, बाकी आप लोग बहुत ही समझदार हो। बाय बाय, जय हिंद।